गुजरात में कोरोना काल में 21.8 फीसद घरों में नहीं जल सका एक वक्त का भी चूल्हा। हाल ही में गुजरात सरकार के अन्ना सुरक्षा अभियान के तहत हंगर वॉच सर्वे में पता चला है कि 20.6 फीसद घरों में अनाज ना होने की वजह से खाना नहीं बन सका, तो वहीं इक्कीस पॉइंट आठ फीसद घरों में एक वक्त का भी खाना नहीं बन सका। ये सर्वे अहमदाबाद, भरूच, भावनगर, वडोदरा के साथ और पांच जिलों में सितंबर और अक्टूबर के महीने में किया गया था। हंगर वॉच सर्वे से पता चला कि लॉकडाउन खत्म होने के पाँच महीने के बाद भी लोगों की हालत काफ़ी ख़राब है, तो वहीं बड़ी तादाद में घरों की आमदनी घटी है और इसी तरह अनाज, सब्जियां, गोश्त वगैरह में कमी आई है। इसके अलावा पैंतालीस फीसद घरों में खाने का सामान खरीदने के लिए पैसा उधार लेने की ज़रूरत बढ़ी है। इतने सारे लोगों के घरों में एक वक्त का चूल्हा नहीं जल सकना, ये वाकई बहुत सोचने वाली बात है। देश की ऐसी हालत होने के बावजूद आज हमारे देश में नफरत बढ़ते हुए नजर आ रही है। पर आपको बता दें, इस्लाम के आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि वो आदमी ईमान वाला नहीं जो खुद पेट भरकर खा रहा है और उसका पड़ोसी भूखा है। यानी पड़ोसियों का ख्याल रखना और भूखों को खाना खिलाने की शिक्षा इस्लाम देता है।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।